हेलो एवरीवन, मेरा नाम है डॉक्टर सलीम और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Healthy Hamesha. दोस्तों, जब भी बात आती है कोलेस्ट्रॉल को मैनेज करने की तो सबसे पहली चीज़ जो हमारे जहन में उभर के आती है वो है डाइट और एक्सरसाइज। जितनी ज़रूरी कोलेस्ट्रॉल को मैनेज करने के लिए डाइट है, उतना ही ज़रूरी एक्सरसाइज भी है। लेकिन जब बात आती है एक्सरसाइज की तो आखिर ऐसी कौन सी एक्सरसाइजेज हैं जो आपको करनी चाहिए जो इन द लॉन्ग रन आपके कोलेस्ट्रॉल को और आपके ट्राइग्लिसराइड को, बल्कि मैं कहूँगा आपकी पूरी हार्ट हेल्थ को अच्छा रख सकें। तो आज इस वीडियो में हम इसी पर बात करने वाले हैं, जहां मैं आपको बताऊंगा छः ऐसी एक्सरसाइजेज जो स्पेसिफिकली आपके ट्राइग्लिसराइड को कम करेंगी, आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करेंगी और आपके हार्ट को मजबूत बनाएंगी। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस वीडियो को। एक्सरसाइज करने से हमारी बॉडी के अंदर कोलेस्ट्रॉल कम होता है, ये बात तो सभी जानते हैं, लेकिन आखिर कैसे कम होता है इस बारे में थोड़ी सी पहले बात कर लेते हैं। देखिए, हमारी बॉडी के अंदर कितना कोलेस्ट्रॉल है सिर्फ यही बात इंपॉर्टेंट नहीं है, इसके अलावा भी कुछ एक ऐसे फैक्टर्स हैं जो हमारी हार्ट हेल्थ को प्रोटेक्ट करने के लिए या उसको ख़राब करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमारी बॉडी के अंदर एक चीज़ होती है लाइपोप्रोटीन। ये एक तरह का प्रोटीन होता है जो कि हमारी पूरी बॉडी के अंदर कोलेस्ट्रॉल को लेके घूमता रहता है। अब ये लाइपोप्रोटीन भी दो तरह के होते हैं, एक होता है एचडीएल और एक होता है एलडीएल। एलडीएल होता है बैड कोलेस्ट्रॉल और एचडीएल होता है गुड कोलेस्ट्रॉल। अब एलडीएल बैड कोलेस्ट्रॉल इसलिए होता है क्योंकि एलडीएल जो होता है वो हमारी नसों के अंदर चिपक जाता है, वहाँ पे इन्फ्लेमेशन पैदा करता है और थक्के वगैरह यानी ब्लड क्लॉट्स वगैरह बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। वहीं एचडीएल कोलेस्ट्रॉल इसलिए अच्छा होता है, उसको इसलिए अच्छा माना जाता है क्योंकि ये एलडीएल को यानी जो बुरा कोलेस्ट्रॉल है उसको हमारी बॉडी में से पकड़ पकड़ के लाता है और वापस से लिवर के अंदर झोंक देता है कि भाई इसको ख़त्म कर दो और हमारी बॉडी में से निकाल दो, यानी एक तरह से ये हमारी बॉडी से एलडीएल की सफाई का काम करता है। तो पहली चीज़ तो ये है जो आपकी हार्ट हेल्थ के लिए इंपॉर्टेंट होती है, एक्सरसाइज करने की वजह से आपका एचडीएल बढ़ जाता है। दूसरा जो फैक्टर है जो रिसर्च से पता चला वो ये था कि आपकी बॉडी के अंदर जो कोलेस्ट्रॉल के पार्टिकल्स होते हैं उनका साइज़ भी डिफर करता है एक्सरसाइज करने वालों में और जो लोग एक्सरसाइज नहीं करते हैं या जो सीडेंटरी लाइफस्टाइल जीते हैं उनके अंदर। जो लोग एक्सरसाइज करते हैं उनके अंदर जो कोलेस्ट्रॉल के पार्टिकल्स होते हैं वो लार्ज साइज़ होते हैं और जो लोग एक्सरसाइज नहीं करते हैं उनके अंदर स्मॉल साइज़ होते हैं। लार्ज साइज़ वाले जो कोलेस्ट्रॉल पार्टिकल्स होते हैं वो कम ख़तरनाक होते हैं क्योंकि वो क्लॉट्स वगैरह नहीं पैदा करते आपकी बॉडी में। वहीं जो स्मॉल पार्टिकल्स होते हैं वो ख़तरनाक होते हैं क्योंकि वो बॉडी के अंदर जम जाते हैं नसों के अंदर और आपकी जो ब्लड सप्लाई है उसको भी कम करते हैं और नसों को तंग भी कर देते हैं। तो ये दोनों ऐसे फैक्टर्स थे जो रिसर्च से पता चले कि जब आप एक्सरसाइज करते हैं तो आपका एचडीएल भी बढ़ता है और आपका जो कोलेस्ट्रॉल का पार्टिकल साइज़ है वो भी बड़ा हो जाता है, और ये दोनों ही चीज़ें आपके हार्ट हेल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं और इससे आपकी हार्ट की बीमारियों का ख़तरा काफ़ी हद तक कम हो जाता है। तो चलिए, ये तो हो गई छोटी सी बात कि आप एक्सरसाइज जब करते हैं तो कैसे आपका कोलेस्ट्रॉल कम होता है, इसके बारे में आपको पता चल गया। अब बात करते हैं उन छः एक्सरसाइजेज़ के बारे में जो बहुत ही बढ़िया हैं आपका कोलेस्ट्रॉल और आपके ट्राइग्लिसराइड को कम करने के लिए। सबसे पहली एक्सरसाइज जो आपको मैं सजेस्ट करूंगा अपना cholesterol level और ट्राइग्लिसराइड लेवल कम करने के लिए वो है जॉगिंग या रनिंग। यहाँ जब मैं बात करता हूँ रनिंग की, तो रनिंग का मतलब स्प्रिंट करना नहीं है। बहुत से लोग समझते हैं कि रनिंग का मतलब है बहुत तेज़ स्पीड से आपको दौड़ लगानी है, वो नहीं करना है। रिसर्च से ये बात साबित हुई है कि जो लोग ज़्यादा लंबा डिस्टेंस कवर करते हैं मॉडरेट स्पीड के साथ रनिंग करते हुए, उनका कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा तेज़ी से और ज़्यादा अच्छी तरह कम होता है कंपेयर टू उन लोगों के कि जो कि बहुत तेज़ी से दौड़ने की कोशिश करते हैं और जल्दी थक जाते हैं। तो जितना ज़्यादा डिस्टेंस आप कवर कर सकते हैं वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा है, बनिस्बत इसके कि आप पूरी जान लगा के दौड़ें और 10 मिनट में ही थक जाएं। दूसरी एक्सरसाइज जो मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा स्पेसिफिकली उन लोगों को जो या तो ओल्ड एज के हैं या जिनको कोई जॉइंट प्रॉब्लम है, वो है ब्रिस्क वॉक। अब बहुत सारे लोग ऐसा बोलते हैं कि ब्रिस्क वॉक करना आपकी कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ के लिए उतना अच्छा नहीं है, आपको कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए उतना अच्छा नहीं है जितना कि रनिंग या जॉगिंग है। ये एक बहुत डिबेटेबल सब्जेक्ट है जिसके ऊपर बहुत सारे लोग डिबेट करते हैं कि भाई ये अच्छा है, कोई कहता है कि ये अच्छा है। रिसर्च की अगर मैं बात करूं तो 2013 में एक रिसर्च हुई थी जिसमें ये पाया गया और इस बात का निष्कर्ष निकाला गया कि अगर आप जॉगिंग करते हैं या रनिंग करते हैं ये इतना मैटर नहीं करता है। मैटर क्या करता है? मैटर ये करता है कि आप कितनी एनर्जी बर्न कर रहे हैं उस एक्सरसाइज के दौरान। इसका मतलब आसान भाषा में मैं अगर आपको समझाऊं तो फॉर एग्जांपल आप दो लोगों को कंसीडर कीजिए, एक पर्सन ए है और एक पर्सन बी है। पर्सन ए जो है वो रन कर रहा है और पर्सन बी जो है वो ब्रिस्क वॉक कर रहा है या नॉर्मल वॉक कर रहा है। पर्सन ए जो है वो दो किलोमीटर दौड़ा बहुत तेज़ी के साथ, दो किलोमीटर में उसने 300 कैलोरीज बर्न कर दी, ठीक है। अब पर्सन बी जो है वो आराम आराम से चल रहा है या ब्रिस्क वॉक कर रहा है। पर्सन बी चला पाँच किलोमीटर आराम आराम से, उसने दो घंटे में या डेढ़ घंटे में या एक घंटे में मान लीजिए पाँच किलोमीटर कवर कर लिया, उसने भी 300 कैलोरीज बर्न करी। उसकी कैलोरीज धीरे धीरे बर्न होंगी, जाहिर सी बात है, क्योंकि वो धीरे धीरे चल रहा है तो उसे ज़्यादा डिस्टेंस कवर करना पड़ेगा। अब इसकी भी 300 कैलोरीज बर्न हो रही हैं और इस बंदे की भी 300 कैलोरीज बर्न हो रही हैं, तो इन दोनों के अंदर सेम बेनिफिट मिलेगा अगर आप उसको कंपेयर करेंगे कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ के रिगार्डिंग, तो उसका दोनों का cholesterol level सेम तरह से कम होगा, उसको सेम बेनिफिट मिलेगा उसके हार्ट के लिए। तो ये मैटर नहीं करता कि आप ब्रिस्क वॉक कर रहे हैं या आप जॉग कर रहे हैं या रन कर रहे हैं, मैटर क्या करता है कि आप कितनी कैलोरीज बर्न कर रहे हैं।
तो इससे लिए अपना दिल छोटा नहीं करिए। अगर आपको कोई भी ऐसी जॉइंट प्रॉब्लम है और आप रनिंग या जॉगिंग नहीं कर पाते हैं तो आप ब्रिस्क वॉक आराम से कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करिए जितनी ज़्यादा से ज़्यादा आप कर सकें उतना आपके लिए बेटर है, क्योंकि आपको अपनी कैलोरीज बर्न करने पे ध्यान देना है और अपनी ड्यूरेशन ऑफ एक्सरसाइज पे ध्यान देना है, ना कि इंटेंसिटी ऑफ एक्सरसाइज पे। इंटेंसिटी ऑफ एक्सरसाइज उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है जितना ड्यूरेशन ऑफ एक्सरसाइज है और जितना कैलोरी बर्न करना आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तीसरी जो एक्सरसाइज मैं आपको सजेस्ट करूंगा आपका कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए, ट्राइग्लिसराइड कम करने के लिए और आपकी ओवरऑल कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ के लिए, वो है साइकिलिंग। साइकिलिंग एक बहुत ही बेहतरीन एक्सरसाइज है आपकी ओवरऑल हार्ट हेल्थ के लिए और आपको ये जानकर खुशी होगी कि अगर आपको कोई भी जॉइंट प्रॉब्लम है तो आप साइकिलिंग आराम से कर सकते हैं और साइकिलिंग करने से आपको जो एनर्जी बर्न करते हैं वो कंपेरेबल है जॉगिंग से और रनिंग से। तो मान लीजिए आप ओल्ड एज ग्रुप के हैं या आपको अर्थराइटिस है या आपको नी में या हिप में कोई प्रॉब्लम है और आप रनिंग या जॉगिंग नहीं कर सकते हैं तो आप साइकिलिंग को अपना सकते हैं। साइकिलिंग में आपकी एनर्जी भी ज़्यादा बर्न होगी और आपको जो रिजल्ट्स हैं वो भी बहुत ही बेहतर मिलेंगे और आपके जो जॉइंट्स हैं वो भी सेफ रहेंगे, उसमें भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। चौथी बेहतरीन एक्सरसाइज जो आप कर सकते हैं अपना cholesterol level कम करने के लिए और अपनी कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ को इम्प्रूव करने के लिए वो है स्विमिंग। स्विमिंग बहुत ही सेफ होती है, किसी भी तरह की जॉइंट प्रॉब्लम हो आप स्विमिंग आराम से कर सकते हैं, बशर्ते कि आपको स्विमिंग आती हो। जाहिर सी बात है, आप अगर स्विमिंग करेंगे तो आपके अंदर जो एच डी एल कोलेस्ट्रॉल है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और आपका जो एल डी एल कोलेस्ट्रॉल है वो घट जाएगा। इसी के साथ साथ जो आपकी कार्डियक हेल्थ होती है, हार्ट की जो पंपिंग पावर होती है वो भी बढ़ती है, बॉडी में मसल्स भी आपकी ग्रो करती हैं, ओवरऑल मेटाबॉलिज्म भी बढ़िया होता है और बाकी भी बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जिनसे आप सेफ रहते हैं स्विमिंग करने के कारण। एक रिसर्च करी गई थी 55 से लेकर 65 साल वाली उम्र के लोगों के लिए जो कि स्विमिंग करते थे, तो उस रिसर्च में ये पाया गया कि जो लोग स्विमिंग करते हैं उनकी कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ जो लोग वॉकिंग करते हैं उनके कंपैरिजन में ज़्यादा अच्छी होती है। तो अगर आप सिर्फ वॉक कर पा रहे हैं तो उससे बढ़िया है कि आप स्विमिंग अपना लीजिए, बशर्ते कि आपको स्विमिंग आती हो। तो आई थिंक स्विमिंग आपके लिए बेस्ट एक्सरसाइज है, प्रोवाइडेड कि आपके पास वो रिसोर्सेज हैं, आपके पास पास कोई स्विमिंग पूल है और आप इतना टाइम स्पेंड कर सकते हैं। तो पांचवा नंबर आता है वेट ट्रेनिंग या रेजिस्टेंस ट्रेनिंग का। वेट ट्रेनिंग या रेजिस्टेंस ट्रेनिंग का मतलब है कि आप जिम जाते हैं और वेट्स उठाते हैं। अब यहाँ इस चीज़ को लेके एक बहुत बड़ा मिसकॉन्सेप्शन ये है, आमतौर पे लोग ये सोचते हैं कि मेरी जो एज है वो तो ज़्यादा हो गई है, मैं 60 साल का हो गया हूँ या मैं 50 साल का हो गया हूँ, मैं कैसे जाऊँगा, मैं कैसे जिम करूँगा, वो तो जवान लोगों के लिए होता है।
ऐसा नहीं है। अगर आप ओल्ड एज के भी हैं तो भी आप जिम जा सकते हैं, अपनी जो क्षमता है उसके हिसाब से आप वेट ट्रेनिंग कर सकते हैं। वेट ट्रेनिंग का मतलब यही नहीं है कि आपको 100-100 किलो वज़न उठा के डंबल मारने हैं। वेट ट्रेनिंग का मतलब यह है कि आप अपनी बॉडी के हिसाब से, अपनी एज के हिसाब से जितना भी वेट आप उठा सकते हैं या जितना भी एक्सरसाइज ट्रेनिंग आप कर सकते हैं रेजिस्टेंस वाली, अपनी बॉडी की क्षमता के हिसाब से, उसकी एनर्जी के हिसाब से, वो आप करिए। एक रिसर्च हुई जिसमें पैंसठ प्लस ईयर के जो लोग थे उनको लिया गया और उनको जिम में एक्सरसाइज भी कराई गई, रेजिस्टेंस ट्रेनिंग भी कराई गई और साथ-साथ एरोबिक एक्सरसाइज भी कराई गई। एक ग्रुप ऐसा लिया गया जिसको या तो सिर्फ वेट ट्रेनिंग कराई गई या सिर्फ एरोबिक एक्सरसाइज कराई गई। तो उस रिसर्च में ये पता लगा, ये सामने आया कि जिन लोगों ने ये दोनों एक्सरसाइजेज को कंबाइन किया, यानी उन्होंने हफ्ते में तीन दिन या दो दिन जिम करा, यानी रेजिस्टेंस ट्रेनिंग करी, और हफ्ते में दो या तीन दिन उन्होंने एरोबिक एक्सरसाइज करी, उन लोगों के अंदर जो था, जो कोलेस्ट्रॉल था वो ज़्यादा तेज़ी से कम हुआ और उन लोगों का जो वेट था वो भी ज़्यादा तेज़ी से कम हुआ और उनकी कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ थी वो भी ज़्यादा इम्प्रूव हुई कंपेयर टू उन लोगों के कि जिन्होंने या तो एरोबिक एक्सरसाइज करी या उन्होंने खाली जिम किया। तो इन दोनों चीज़ों को अगर आप कंबाइन कर लेंगे तो आई थिंक आप सोने पे सुहागा वाली कहावत को साबित कर देंगे और आप बहुत ही अच्छी तरह से अपने कोलेस्ट्रॉल का और अपनी हार्ट हेल्थ का, अपनी कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ का और मेरे ख्याल में अपने वेट का भी और ओवरऑल हेल्थ एंड वेलबींग का भी बहुत अच्छी तरह से ध्यान रख सकेंगे। Last but not the least, मैं रिकमेंड करूंगा आपको योगा आपके कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ को इम्प्रूव करने के लिए और आपका cholesterol level कम करने के लिए। योगा एक बहुत ही अच्छी चीज़ है आपकी ओवरऑल हेल्थ एंड वेलबींग के लिए। योगा करने से आपकी बॉडी की स्ट्रेंथ बढ़ती है, बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, आपकी ब्रीदिंग बढ़िया होती है, लंग्स पावरफुल बनते हैं, आपके जो हार्ट है उसकी पंपिंग पावर बढ़ती है, मेमोरी इंप्रूव होती है, आप स्ट्रेस और एंग्जाइटी से दूर रहते हैं। तो बहुत सारे ऐसे फ़ायदे हैं योगा के जो ओवरऑल आपकी हेल्थ के लिए बहुत ही बढ़िया हैं। लेकिन रिसर्च से ये भी साबित हो चुका है कि योगा रेगुलर करने से आपका जो कोलेस्ट्रॉल है वो भी कम होता है। दोस्तों, ये जितनी भी चीज़ें मैंने आपको बताई ये सभी के सब आपकी कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ को इम्प्रूव करने के लिए और आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए पूरी तरह से प्रमाणित हैं। और इसमें से आप अपनी लाइफस्टाइल के हिसाब से, अपनी जॉइंट की हेल्थ के हिसाब से, अपनी एनर्जी के हिसाब से और अपने टाइम के हिसाब से और अपने इंटरेस्ट के हिसाब से कोई भी एक्सरसाइज चुन सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको यही करनी है या वही करनी है, जो भी आपको अच्छा लगे, जो भी आपको सूट करे वो एक्सरसाइज आप कर सकते हैं। ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि आप एक्सरसाइज करते हैं, ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि आप कौन सी करते हैं, ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि आप करते हैं। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपने आज कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। और आज की इस वीडियो को देखने के बाद आप अभी से या कल सुबह से या जब भी आप ये वीडियो देख रहे हैं उसके टाइम के हिसाब से एक्सरसाइज करनी शुरू कर देंगे। तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो को मैं यहीं पर समाप्त करता हूँ। अगर आपके मन में कोई शंका है और आप कुछ बात जानना चाहते हैं या कोई ऐसी बात है जो मैं आपको बताने से रह गया तो आप वो मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा आपके हर एक सवाल का जवाब देने की। चलिए इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा आपसे इसी जगह पर एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ जो आपके किसी काम आ सके। Till then tata, bye bye, take care and live healthy hamesha.